हाई गाईज वेलकम बेक टो आप चैनल निकी टीटियोल दिस इस मी यार रिंक एन वेलकम चैनल एक साइटी मीडियो तो गाईज कैसे हैं आप सब उमिद करते हैं कि आप सब बहुत बढ़ी होंगे तो गाईज आज में आप लोके साथ कुछ साडी का रिव्यू शेयर करने व आज में आप लोके साथ शेयर करने वाली हों तो विदा उस पदेज स्टार्टिट आज में जिस साडी का रिव्यू शेयर कने वाली उससे मैंने मेसो से पच्छिस किया है जी हां मेसो अभी काफी ज्यादा ट्रेंड में चल रहा है तो इस वाज से मैंने इन साडी को मेसो से पच्छिस किया तो अगर आप इन साडी को पच्छिस करना चाहते हो तो इसका जो कोड़ है ने डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में डाल दिया उस कोड़ के थूँ आप डेफिनिली पच्छिस कर सकते हैं जिन साडी का मैं आज आपको साथ रिव्यू शेक करने वाली हूँ वो कि तो आज मैं आपको साथ रिव्यू के तरफ में तो आज मैं जिस और गेंजा साडी का रिव्यू करने वाली हो बहुत जादा ट्रेंड में है यह हम देख लेते हैं तो आइस यह जो साड़ी है बहुत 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 ज्यादा ब्यूटिफुल साड़ी आप देख सकते हो यह जो साड़ी है बहुत ज्यादा लाइट वेट साड़ी है और औरगेंजा बोलने से ही आप समझ सकते हो कितनी pretty है साड़ी होगी बहुत ही ज्यादा हलकी है आप इसे party wear के लिए definitely purchase कर सकते हो क्योंकि ये जो साड़ी है देख सकते हो बहुत ही beautiful सा एक shine प्रोवाइड होता है तो इस साड़ी को आप party के लिए definitely carry कर सकते हो तो अब मैं आपको साड़ी open करके लिखाती हूँ कि ये जो साड़ी है किस तरिकी का इसमें print बनाया गया है तो आप देख सकते हो ये जो साड़ी है बहुत ही ज्यादा pretty साड़ी है बहुत ज्यादा transparent नहीं है इसमें आपको कुछ इस तरिकी के flowers लिए पर बने हुए हैं आप देख सकते हो बहुत ही ब्यूटिफूल फ्लावर बने हुए में युअ में अद इसका जो कलर कॉर्ण का लेसा लगाया गया बहुत ही ज्यादा खुब्सूरत लग रहा इस लेस के कारण नीचे में आपको फूरा लेसा लगा हुं जाएगा जो क बहुत ही पतला सा लेस लगा हुआ आप देख सकते हो इको मैं 10 out of 10 देती हूँ क्योंकि ये जो साड़ी है बहुत ही आदा lightweight है पार्टी के लिए हम इसे easily carry कर सकते हैं क्योंकि ये जो साड़ी है ना क्योंकि ये जो साड़ी है बिल्कुल भी heavy नहीं है आप देख सकते हो मैं ऐसे आपको इस तरह के से डाल के दिखा रही हूँ तो ये इसके साथ भी कितना pretty लग रहा है तो जब आप सोचो इसका जब आप blouse बनवा के इसे wear करोगे तो कितना अच्छा look आएगा अब मैं आपको इसका blouse piece दिखा देती इसे अलग करवा सकते हो ये जो साडी है आइधिंक कि इसकी जो प्राइस है वो 600 के अंदर ही है मुझे प्राइस याद नहीं है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजेगा मैंने वापे इस प्रोड़क का जो कोड है वो मेंशिन कर दिया है अब इस साडी को प्राइस करना चाहते है तो इसका जो कोड है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाले इस साडी में आपको दो से तीन कलर ओप्शन मिल जाएंगे तो जिसके कारण आप इस साडी को प्राइस कर सकते हैं अपने एकॉर्डिंग तो अब हम नेक्स्ट मूवान करते हैं दूसरे साडी के तरफ नेक्स्ट जो साडी है वो है ये मैंने इसे बुक्त पर नहीं किया है तो ये भी एक औरगेंजा साडी है आप में से बहुत सारे लोगों ने इस साडी को देखा होगा सो मैंने भी इसे परचेस कर लिया और फाइनली आज आप लोगे साथ इसका रिव्यू शेयर कर रही हूँ इसे मिलती जुलती है बट इसमें थोड़ा सा आपको डिफरेंस समझ में आ जाएगा इसमें आपको बड़े-बड़े डिजिटल फ्लावर के प्रिंट बनाये गए हैं और ये जो साडी है ये थोड़ी सी ज्यादा ट्रांस्परेंट है मैं अभी आपको दिखाऊंगी यह साडी है इसमें कुछ इतने बड़े-बड़े flowers के print बनाये गए हैं आपको बहुत ही beautiful सा बड़ा-बड़ा flower बना हुआ इस साडी में मिल जाएगा यह जो साडी है थोड़ी से ज्यादा transparent मुझे लगी अगर आपको इतनी ज्यादा transparent साडी वेर करना पसंद है तो आप definitely इस साडी को purchase कर सकते हो यह जो साडी है यह भी बहुत ही ज्यादा soft है और बहुत ज्यादा comfortable यह साडी है आप इसे easily carry करके कहीं भी जा सकते हो आज से past color options मिल जाएगे इसमें काफी ज्यादा बड़ा flower बनाया गया है यह आप देख सकते हो और मुझे यह साडी बहुत ही ज्यादा पसंद आई बढ़ हां इसका जो blouse piece है वो मुझे उतना खास पसंद नहीं आया प्रे का किसी और pink color की o son's इसे best क है या फिर ग्रीन कलर की wear कर सकते हैं मुझे यह लिखपीस बिल्कुल भी पसंद नहीं ऐं BE करती मैं इस blouse pence से कोई भी blouse नहीं बनवाने وाली हूं डाही हो में दूसरे blouse के साठ में इस साड़ी को तो यह जो साड़ी है यह मैंने अपनी मम्मी के लिए मंगवाया है जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई और इस साड़ी की जो प्राइज है वो थोड़ी सी प्राइजी इसको गिफ्ट करना चाहते हो या फिर आप अपनी मम्मी के लिए लेना चाहते हो तो डेफिन यह मैंने अपनी मम्मी के लिए पचिस किया है बहुत ही ब्यूटिफुल यह एक पीच कलर का साड़ी है और इसका जो शाइन आप देख सकते हो बहुत ही प्रिटी इसमें कुछ इस तरही का चौड़ा बॉर्डर है जो कि साड़ी के साथ में अटैच अलग से बॉर्डर नहीं बनाया गया है मैं आपको साड़ी ओपन करके रिखाती तो जब आप इस साड़ी ओपन करोगे तो यहां पे कुछ इतना सा पार्ट आपको दिया जाता है टकिन करने के लिए और आपकी जो पूरी साड़ी है वो इस तरीके के पूरे बहुत ही ज्यादा खूपसूरत साड़ है यह अगर आप किसी भी पार्टी के लिए या फिर किसी भी पूजा फंक्शन के लिए इस टैब की शाढ़ी को वेर करना पसंद करते हो तो आप इस साढ़ी को डैफिनिटी पच voltar सकते हैं कि आपके किसी भी occasion के साथ में पूरा match करने वाला है कुछ इस तरखी के pattern में आपको देखने को मिल जाती है तो मेरे तरफ से यह जो साडी है 10 out of 10 है पूरी साडी है बहुत ही ज्यादा जो starting motion है इसे आपको tuck in करना होता है उसके बाद में आपकी जो साडी है वो start होती है इस देख लेते हैं तो blouse piece देखे आप एकदम shock रह जाओगे क्योंकि इसका जो blouse piece है वो purple color में है yes guys purple color में है इस साडी को इस blouse के साथ में contrast में play किया गया है जिससे कि आपका overall look जो आएगा बहुत ही pretty आएगा जो की इस साडी के हैथ में बहुत ही अच्छा एक contrast play कर रहा है तो इस साडी का जो blouse piece है वो contrast में आपको दिया गया है ये जो साडी है ये silk के उपर में साडी है बहुत ज़्यादा soft साडी है और इस साडी की जो price है वो 1186 रुपीज ये थोड़ी सी price ही है तो function के लिए तो मेरे हिसाब से बहुत ही ज्यादा अच्छी deal होने वाली है क्योंकि अगर आप इस टाप के साडी को purchase करते हैं तो ये जो साड़ी आपके look को निखारने में help करेगा तो चलिए अब हम नेक्स साडी को देख लेते हैं कि गाइस मैंने पहले ही कहा था कि इस हाल में मेरी एक most favorite साडी है जिसे मैं last में share करूंगी तो last साडी जो है वो है ये यहां ये भी organza साडी है organza साडी अभी काफी ज़्यादा trend में है तो इस वज़े से मैंने कुछ organza साडी को पचस किया और आप रिव्यू शेय कर दूए कोई भी साडी अगर पसंद आ रही हो तो आप भी इस साडी को पचस कर सकें ये जो साडी है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ रही थी तो इस वज़े से मैंने इस साडी को पचस किया इसकी price जो है वो थोड़ी सी high है तो price की बाद हम बाद में कर लेते हैं सबसे फ़र्स हम साडी को देख लेते हैं ये बहुत ही ज़्यादा pretty साडी आप देख सकते हो साडी के नीचे में आपको कुछ इस तरीकी का work किया वा मिल जाता है और पूरे साडी में आपको work मिल जाएगा आप देख सकते हो आप white साडी wear करना पसंद करते हैं तो आप इस साडी को definitely purchase कर सकते हैं बहुत ज़्यादा light weight, coffee, trendy साडी है की beautiful महीन thread work किया गया है पूरे साडी में आपको ये एक महीन thread work मिल जाएगा जो कि किसी भी तरीके से आपका जो ये work है निकलने वाला नहीं है तो आप इसका finishing देख सकते हो बहुत अच्छी तरीके से साडी की finishing की गई है हम इसकी blouse देख लेते हैं तो blouse piece आपको full thread work वाला मिल जाता है oh my god आप देख सकते हो काफी pretty and काफी beautiful इसका जो blouse piece है उसमें पूरा thread work किया हुआ आपको मिल जाता है I think आपको 1 से 2 color options ही मिलेंगे मुझे white color बहुत जादा पसंदा था तो इसलिए मैंने इसे purchase किया इसकी जो price है I think 600 उपीज है प्राइस मुझे exactly याद नहीं है तो मैंने जैसे कि कहा कि साड़ी का जो code है मैं description box में डाल देऊंगी उसके थो आप definitely purchase करना चाहें तो कर सकते हैं चेक कर सकते हैं कि साड़ी की actual price जो है वो कितनी है तो guys I hope कि आज का haul आप लोको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को सब्स्राइब कीजेगा वीडियो को अपने family और फ्रेंद साज जा सादा शेक कीजेगा ताकि वो भी इस तरके के new new trendy साड़ी को purchase करना चाते है तो इस वीडियो के थूँ उन्हें कुछ help मिल सके so thank you so much मेरे वीडियो को देखने के लिए मिलती हो अगले वीडियो में तब तक लिए stay stay bye bye take care